Hello dosto, welcome back to my channel Jolly Homemade Recipes. मेरा नाम है जॉली और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ छोले भटूरे की रेसिपी। भटूरे किसको नहीं पसंद है? छोले भटूरे जो ना फेवरेट ब्रेकफास्ट है हमारे घर में। और छोले जिस दिन छोले बनते हैं उस दिन भटूरे तो बनना मतलब एकदम ज़रूरी है हमारे घर में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपने घर की एक ब्रेकफास्ट रेसिपी जो एकदम बढ़िया और एकदम क्रिस्पी, सॉफ्ट, टेस्टी, बहुत आसान तरीके से with all tips and tricks. तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे मेरी सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपके पास आसान तरीके से पहुंच जाए। तो और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको एंड तक जरूर देखिएगा। With all tips and tricks मैं शेयर करने वाली हूँ कि छोले ये ब्लैक कलर के कैसे बने हैं और जो हमारे बटर भटूरे हैं वो एकदम सॉफ्ट और फ्लफी कैसे बनते हैं, एकदम फूले फूले से। तो देखिए, हम बना रहे हैं छोले की रेसिपी। छोले को मैंने भिगो के रखा था रात को, दस बारह कम से कम आठ से दस घंटे के लिए रखना है और इसको सुबह ये ना अच्छे से फूल गया है। अब हम इसको बनाएंगे टी डिटॉक्शन, मतलब जिसमें हमने पत्ती वाला पानी, चाय की पत्ती वाला पानी जो हम अपने छोलों में यूज़ करेंगे। और जो छोले का कलर है ना, चाय की पत्ती के साथ साथ एक और चीज़ से आता है, तो आप अपने मेरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो मैंने इसके साथ दो कप पानी लिया है और इसमें मैंने डाला है वन टेबलस्पून चाय की पत्ती और उसको अच्छे से बॉईल किया है। और अगर आपको ये ऑप्शन नहीं करना है तो आप ना डायरेक्ट भी चाय की पत्ती डाल सकते हैं। एक कॉटन क्लॉथ में या एक मुस्लिन क्लॉथ में चाय की पत्ती डाल के जब हम छोले को बॉईल करेंगे, कुक करने के लिए रखेंगे, आप उसके अंदर वो डाल सकते हैं और जब कुक हो जाएंगे तो वो उस पोटली को बाहर निकाल सकते हैं। तो देखिए अच्छे से बॉईल हो गया है हमारा चाय का पानी। अब हमने अपने छोलों को रखना है कुक करने के लिए, बॉईल करने के लिए। तो हमने जो लिया है एक कुकर, तो यहाँ हमने लिया है एक कुकर जिसमें हम अपने छोलों को बॉईल करेंगे और उसको वही पानी समेत डाल देंगे, क्योंकि हमने पानी जो है ना ड्रिंकिंग वाटर ही लिया था जब हमने इसको बॉईल इसको रखा था। इसके साथ साथ हम इसके अंदर लेंगे अपना चाय पत्ती वाला पानी और इसके मैंने इसके बाद कोई पानी नहीं डाला था, समझिए मतलब ये ढाई कप पानी मैंने इसके अंदर यूज़ किया है। और मैंने इसमें डाला है सॉल्ट और a pinch of baking soda, जिसको हम कुकिंग सोडा भी बोलते हैं या मीठा सोडा भी बोलते हैं। थोड़ा छोले को ना गलने में आसान तरी आसान हो जाता है इस सोडे को डालने से। बस इसको मिक्स करिए और इसको दो फुल सीटी लगा के इसको हाफ एन आवर के लिए स्लो पे रख दीजिए, ये अच्छे से कुक होकर निकलेंगे। तो देखिए हमारी एक सीटी आई हाई फ्लेम पर, दूसरी सीटी आई हाई फ्लेम पर। बस अब हमने इसको स्लो पे रख दिया है थर्टी मिनट्स के लिए कुक होने के लिए। और इसके साथ साथ हम बनाएंगे इसके अंदर मसाला जो हमने यूज़ किया है टमाटर, प्याज और अदरक लहसुन का।
अगर आप अदरक लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अदरक लहसुन अवॉइड कर लीजिए। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप टमाटर, अदरक लहसुन का यूज़ कर लीजिए। तो ये हमने एक मिक्सी में बनाना है इसका पेस्ट और बस इसको हमने काट के रफली चॉप करके हमने टमाटर, प्याज को और अदरक लहसुन को एक साथ पेस्ट बना लिया है। मैं ज़्यादातर जिंजर गार्लिक का जो डायरेक्ट पेस्ट है ना, वो मैं मसाले में डाल देती हूँ क्योंकि वो कुक करने में आसान हो जाता है। अगर आपको ऐसे खड़े जिंजर मस और गार्लिक डालना है तो आप जिंजर गार्लिक भी डाल सकते हैं जब आप छोलों को बॉईल करने के लिए रखेंगे। तो देखिए हमारा ये मसाला एकदम रेडी है। बस उसके बाद हमने आपको छोले हैं ना मेरे देखिए एकदम बढ़िया बनकर रेडी हो गए हैं, मतलब एकदम अच्छे से उबल गए हैं, कुक हो चुके हैं। मैं आपको इसको दिखाती हूँ। मैंने इसको दिखा चम्मच से मैंने जब इसको मैश करके देखा, ये अच्छे आसान तरीके से मैश हो रहे थे, ईजिली मैश हो रहे थे और ये बिल्कुल सॉफ्ट हैं। तो बस इसको ज़्यादा कुक करना ही नहीं, क्योंकि हमने जब अभी कुक करना है इसके बाद हमारे छोले कुक होंगे नहीं और बाद में छोले मसालों के साथ जब हम डालेंगे तो कुक नहीं हो पाएंगे। वही है कि हमें सीटियाँ मरवानी पड़ेंगी। तो पहले अगर आप अच्छे से पका लेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया है। बस इसको निकाल के रख लीजिए विद पानी, और हम पानी के साथ हम इसको यूज़ करेंगे बाद में। और इसके बाद हमने डालना है उसी कुकर में ऑयल। आप इसको कढ़ाई में बना सकते हैं। अगर आप काली कढ़ाई लेंगे ना, जो बोलते हैं कि काली कढ़ाई, उससे और अच्छा कलर आ जाएगा छोले के अंदर। पर मेरे पास काली कढ़ाई नहीं है, मैंने उसी सेम कुकर में ही यूज़ किया है। पेस्ट डाला और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर पानी डाला है, टू टू थ्री टेबल स्पून पानी डाला है और उसको मैंने मिक्स करके अच्छे से पकाया। ऑयल है ना इसमें बहुत थोड़ा ज़्यादा डलता है क्योंकि जो मसाला है ना ऑयल खींचता है। अच्छे से मसाला ऑयल खींचेगा तभी कुक होगा और तभी बढ़िया बनेगा। तो बस आप इसके अंदर सारे मसाले डालिए। इसमें हमने डाला नमक, थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी अगर बहुत ऑप्शनल है, हल्दी नहीं डालेंगे तो, तो छोले का कलर और थोड़ा डार्क हो जाएगा। और उसके बाद हमने डाला है red chilli powder, coriander powder. Coriander powder हमने ज़्यादा नहीं डाला क्योंकि हमारा जो छोले मसाला है ना उसमें हमने ऑलरेडी धनिया यूज़ कर रखा है। तो ये हमारा घर का बना हुआ छोले मसाला है जो बहुत ही सौंधी खुशबू वाला एकदम फ्लेवरफुल है और जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पर डाल रखी है, आप वहाँ जाके चेक कर लीजिए। और जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी और ऊपर आई सेक्शन में भी दे दूंगी, आप वहाँ जाके चेक कर लीजिएगा। बस इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और कुक करने के लिए रख देना है एकदम लो फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि जल्दी जल्दी कुक हो जाता है। टमाटर प्याज का जो मसाला है जल्दी कुक हो जाता है। तो मैं इसको स्लो फ्लेम पे ही कुक करती हूँ, ढक कर रख देती हूँ, वो अपना कुक होता रहता है। तो उतना कुक करना है कि जितने में जो ऑयल है ना साइड्स छोड़ दे और मसाले का जो देखें आप टेक्सचर एकदम थिक हो गया है, एकदम मिक्सचर सा बन गया है वो हो।
हमारा मसाला रेडी।
अब हमें इसे छोले वाले जो पानी है ना और छोले, इसको हमने डाल देना अपने मसाले के अंदर और बस इसके अंदर हमने डाल दिया है और हमें इसे कुक करना है स्लो फ्लेम पे। और आप इसको मैश भी कर सकते हैं जिससे थोड़ी सी ना ग्रेवी है ना थोड़ी गाढ़ी हो जाती है और बहुत थिक बनती है। तो बस आप इसको स्पैटुला से डालिए। इसके बाद मैंने अपनी सीजनिंग चेक करी है। आखिरी में मैंने डाला है गरम मसाला और अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर इसलिए क्योंकि जो छोले होते हैं ना थोड़े से ब्लैंड होते हैं टेस्ट में, इसलिए उसको थोड़ा सा खट्टापन चाहिए होता है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है, आप नहीं यूज़ करते हैं, तो आप इसमें अनारदाना पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और इमली का पानी भी डाल सकते हैं। तो देखिए हम एक मतलब कितनी सारी चीज़ें डाल सकते हैं इसमें खट्टापन डाल लाने के लिए। तो बस आप इसको फ्लेम को करिए स्लो पे और इसको कुक होने दीजिए कि जब मसाला और छोले हैं वो अपने आप एक साथ कुक हों और एकदम बढ़िया निकल कर आए और एकदम ऐसे जैसे पूरा पकना चाहिए अच्छे से। तो हमारा हो गया छोले रेडी। इसको हमने करा स्विच ऑफ और इसको हमने सर्व किया अपने भटूरों के साथ। तो चलिए आप इसको कभी भी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, छोले, चावल, रोटी, पूरी। तो अब हम आते हैं भटूरे की रेसिपी, जिसमें मैंने लिए एक कटोरी मैदा और एक चम्मच सूजी और इसके साथ साथ मैंने लिए भुने हुए सौंफ। सौंफ मुझे बहुत पसंद है और डाली है शुगर। शुगर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हम खमीर नहीं यूज़ कर रहे, यीस्ट नहीं ले रहे हैं हम इसके अंदर। इसके अंदर हमने डाला है बेकिंग पाउडर और दही, वो एक काम करेगा खमीर का। इसके साथ साथ डाला है सॉल्ट और इसके अंदर डाली है दही वन फोर्थ कप। दही को ना अगर आप थोड़ी सी खट्टी लेंगे ना तो बहुत अच्छा काम करेगी, बहुत बढ़िया काम देगी उसका, क्योंकि जितना दही थोड़ी सी खट्टी होगी ना वो अच्छा खमीर देगी डो को। तो बस आप इसको मिक्स करिए और पानी को साइड रख लीजिए। बस पानी को ना हम एक धीरे धीरे करके डालेंगे, एक एक स्पून करके डालेंगे, पर पानी डालना जरूरी है, नहीं तो क्या होता है कि पानी नहीं डालेंगे ना तो डो ना थोड़ा टाइट हो जाएगा। जब हम इसको अच्छे से नीट करेंगे, इसको रखेंगे तो थोड़ा टाइट हो जाएगा। तो पानी डालना जरूरी है, पानी है ना ग्लूटेन डेवलप करेगा इसके अंदर। तो देखिए मैंने एक एक करके मैंने इसके अंदर पानी डाला है और आ, मैंने एक कटोरी पानी डाला था, लिया था अपने लिए, पर मैंने इसको सब हार्डली हाफ कप, मैंने हाफ से भी हाफ कप मेरा पानी यूज़ हुआ था। बस आप इसको डालिए धीरे धीरे करके अच्छे से गूंदिए। बस आपको ना नीट करना है और आप ऑयल भी डाल सकते हैं पहले, पर मैंने ऑयल है ना बाद में डाला था। और बस इसके अंदर आप कुछ भी डाल सकते हैं। अगर आपको सौंफ नहीं लेना, आप सौंफ अवॉइड कर दीजिए, अजवाइन लेनी है अजवाइन ले लीजिए, नहीं तो भटूरे जो है ना प्लेन भी अच्छे लगते हैं, बढ़िया लगते हैं। बस इसको हमने डाला और हमने इसके अंदर को अच्छे से मिक्स किया। तो देखिए अब हम करेंगे नीट। नीट करना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नीट से ही हमारा ग्लूटेन डेवलप होगा। जैसे हम ब्रेड बनाते हैं नॉर्मली, उनको हम नीट करते हैं, इसको भी हमें नीट करना है, पर हमें इसकी ब्रेड नहीं बनानी, मतलब हमें इसके कोई ब्रेड नहीं बनानी है। ये दूसरे तरह की इंडियन स्टाइल ब्रेड है जिसको हमने अच्छे से नीट किया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, हाफ टी स्पून हमने इसके अंदर ऑयल लिया है, और थोड़ा सा जो चिकना करेगा हमारे डो को। और इसके बाद हम इसको गूंदना स्टार्ट करेंगे। गूंदने के लिए ना जो आपका डो है ना उसमें चिकनाहटपन जरूर आनी चाहिए। तो डो को ना उठा उठा के आपको पटकना है, मतलब आप जिस पे बना रहे हैं या फ्लैट कोई भी ले रहे हैं उसको उठाइए और पटकिए और स्ट्रेच कीजिए। जितना आप स्ट्रेच करेंगे ना डो को, वो उतना ही बढ़िया निकल कर आएगा, एकदम जालीदार और एकदम ट्रांसपेरेंट सा। और हमें वही ट्रांसपेरेंट सा ही डो बनाना है। तो देखिए मैं इसको ना खींच रही हूँ, मैं इसको डो को एक लेवल पे खींच रही हूँ कि जिससे मेरा अच्छा सा जाली जाल निकल कर आए। तो देखिए मैं इसको अच्छे अच्छे से पटक रही हूँ कि बढ़िया। जो हमारे हलवाई है ना वो भी यही स्टेप करते हैं कि ऑयल ले लेते हैं और अच्छे से पटकते हैं। पटकने से ही हमारा जो डो है ना वो बहुत बढ़िया निकल कर आता है और ये बहुत बढ़िया निकल कर आया था। आपका भी डो ऐसे अगर आप ये टिप्स फॉलो करेंगे तो जो आपका डो है ना वो बहुत ही बढ़िया निकल कर आएगा और जो उसके भटूरे हैं ना वो एकदम फ्लफी, सॉफ्ट और एकदम बढ़िया निकल कर आएंगे। तो देखिए ये हमारा डो रेडी है, उसको हमने रखा है ढककर। थोड़ा सा ऑयल भी लगा सकते हैं कि जिससे डो है ना ड्राई नहीं होना चाहिए। उसके बाद हमने डो निकाला और देखिए ये हमारा, हमने इसको 45 मिनट के लिए, 45 मिनट टू 1 आवर के लिए हमने इसको रेस्ट दिया था। रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो इसमें दही और बेकिंग पाउडर गया है और सूजी गया है वो थोड़ा अपना काम करे, खमीर का काम करे। और तो देखिए हमने जब इसको निकाला तो हमने ना अंदर की साइड अपने डो को करा है और इसको हम ऐसे हाथ में लेकर, अगर आपका हाथ, क्योंकि जो ये डो होता है ना इसका अपना भटूरे का, वो थोड़ा सॉफ्ट होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है क्योंकि इसमें दही गई हुई है और ये बढ़िया है कि उसमें सॉफ्ट होगा, जितना सॉफ्ट होगा उतना ही बढ़िया होगा। बस हाथ आप हाथ में ऑयल भी ले सकते हैं। हाथ में ऑयल लीजिए और ये देखिए हमारा ये एक गोला सा बन गया है भटूरों के लिए। और ये देखिए मैं आपको स्ट्रेच करके दिखाती हूँ कि ये कितना ट्रांसपेरेंट और कितना बढ़िया है। और आपको इतना ही ट्रांसपेरेंट बनाना है कि इसमें अच्छे से जाल बने और ये ट्रांसपेरेंट सा हो और आपको ये देखिए ट्रांस दिखे। ये देखिए अब जाल सा बन रहा है और ट्रांसपेरेंट है तो ये जो हमारा डो है ना बहुत अच्छे से हमने इसको रेस्ट करा कराना ज़रूरी है। और एटलीस्ट जो सर्दियों में ना थोड़ा टाइम लेता है, गर्मियों में 45 मिनट टू वन आवर के लिए सफिशेंट है। और अगर अगर सर्दी है ना तो आप अपने डो को ना थोड़ा माइक्रोवेव में, बंद माइक्रोवेव में रख दें तो माइक्रोवेव का जो टेम्परेचर होता है वो गर्म होता है, वो आसान से आ, मतलब खमीर हो जाता है। तो बस अब हम इसको बनाएंगे छोले भटूरे, भटूरे बनाएंगे सॉरी। अब हम इसको लेंगे अपने हाथों में। हाथों में मैंने ऐसे रोल किया और अपने रोल से मैंने एक अलग से देखिए मैंने स्टेप करके बता रही हूँ, ऐसे करके निकालना है। अगर आप इसको वैसे भी निकाल सकते हैं, पर आप ये जो है ना इक्वल क्वांटिटी में निकलेंगे, सब भटूरे की जो गोलियां हैं ना वो इक्वल क्वांटिटी में निकलती हैं। बस अब इसको हम अपने लेंगे चकले पे ऑयल। हमने सूखे आटे का यूज़ नहीं किया है। अगर आपको सूखा आटा लेना है, अगर आपका बैटर आपसे मतलब आपसे डो संभल नहीं रहा है तो आप सूखा आटा भी ले सकते हैं, पर मैंने सिर्फ रखा हुआ है, मैंने उसको यूज़ नहीं किया था। मैंने अपने चकले पे थोड़ा सा ऑयल डाला जो ज़्यादा डल गया था और वापस मैंने वो निकाल दिया था। बस इस पे चकले पे लगाया और अपने डो को रखा और बेलना स्टार्ट किया। बेल और ना इसकी कोई शेप नहीं होती है भटूरे की, तो आप कैसे भी बना सकते हैं इसको। बस आप जब जब करें तो हाथों से उठा उठा के पटकते रहें, जिससे जो है ना आपका भटूरे का जो ये बन रहा है वो नीचे चिपके ना और आसान तरीके से निकल जाए। और इसको जब आप बना लेंगे ना तो अपने हाथों की हेल्प से भी उसको मतलब फैला सकते हैं। तो देखिए मेरा ऑलरेडी हो चुका है। मैंने इसको उठाकर अपने हाथों से भी थोड़ा अप डाउन किया था कि थोड़ा सा ये निकल जाए। देखिए कितना ट्रांसपेरेंट है। और अगर आपको लग रहा है कि साइड में थोड़ा मोटा हो गया और बीच में पतला, तो आप हाथों से भी स्ट्रेच करके उसको खींच सकते हैं। तो देखिए हमें ये इतना ही ट्रांसपेरेंट बनाना है। मेरा इतना थोड़ा ट्रांसपेरेंट है, दिख रहा है कि पीछे की साइड पे बस। और हमें बनाना है एकदम गर्मा गर्म पे। और ये मेरा इस टाइम बहुत गर्म हो गया था ऑयल, इसमें हॉट ऑयल में बनाएंगे ना जितना अच्छा उतना ही बढ़िया होता है। बस अब इसको हॉट, ये मैंने सिर्फ एक डाल के देखा था कि ऑयल हॉट हुआ है कि नहीं हुआ। बस इसको डाला और इसको मैंने अच्छे से ऑयल डाल डाल के मैंने इसको फ्लफी किया है।
और बस दूसरी साइड भी ऐसे ही करना है। और ये देखिए हमारे एकदम परफेक्ट भटूरे निकल कर आए थे, एकदम फूले फूले से। और ऐसा नहीं है कि अभी फूले हैं नीचे जाके फ्लैट हो जाएंगे, ये एकदम परफेक्ट अपनी शेप देंगे। ये शेप बनी है हमारी सूजी से और ये देख रहे हैं साइड में एकदम बढ़िया सा, और ये देखिए बिल्कुल फ्लफी है। मैं तो बल्कि हवा निकाल के दिखा रही हूँ आपको। तो देखिए हमारे छोले भटूरे एकदम रेडी हैं। हमने सर्व किया छोले मसाला के साथ अचार और प्याज। और बस इंजॉय कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और शेयर कीजिए। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए।
और मेरे साथ व्यूज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको रेसिपी कैसे लगी।
और thank you so much friends for watching my video. Hope आपको पसंद आई हो और प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye, take care.